है हमारे चैनल पे और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ या बेल आइकन नहीं प्रेस किया ज़रूर कर दीजिएगा ताकि आपको नई वीडियो की सूचना हर बार मिलती रहे। आज का जो स्टॉक है Urja Global लिमिटेड, थोड़ा सा आप लोगों में से कई सब्सक्राइबर्स मेरे डिसअपॉइंटेड होंगे कि मैं ऐसा स्टॉक के बारे में रिव्यू क्यों दे रहा हूँ। एक penny stock, देखिए मुझे तो फेयर जॉब करनी है, हर कंपनी के बारे में, हर स्टॉक के बारे में बताना पड़ेगा जिसमें लोगों की रुचि है। तो कई सब्सक्राइबर्स ने मुझसे पूछा था नीचे कमेंट्स बॉक्स में, आज मैं सर्च कर रहा था कि Urja Global के बारे में आप बताएँ। तो Urja Global के बारे में पहले भी मैं एक बहुत पहले एक वीडियो बनाया था, तो लोगों ने काफ़ी भला बुरा कहा था ताकि क्योंकि मैंने उसमें बाइंग की बिल्कुल भी सलाह नहीं दी थी उस समय की सिचुएशन देखते हुए। लेकिन अभी Q4 के रिजल्ट्स आए हुए हैं, अभी भी देख लेते हैं कि अभी क्या सिचुएशन है। और मैं लोगों को समय समय पे अलर्ट करता रहता हूँ। दरअसल लंबे समय के जो निवेशक हैं उनको क्या करना चाहिए, या शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स तो खैर ऐसे स्टॉक्स में खरीदते बेचते रहते ही हैं, वो मुनाफा मुनाफा भी कमा लेते हैं। जो लोग एक्सपर्ट हैं, कैंडल प्लेयर या फिर जो भी उनका अपना चार्ट देखने का तरीका हो। छोटी प्राइस का एक स्टॉक है और चलिए देखते हैं, माइक्रो कैप कंपनी है। तो पहले मैं उनकी वेबसाइट पे विज़िट करूंगा ताकि जो नए सब्सक्राइबर्स हैं उनको भी मालूम पड़ जाए कि कंपनी करती क्या है, जो लोगों को नहीं मालूम है। Urja Global, जैसे कि पता चलता है कि जो clean energy, green energy, government भी इसको बढ़ावा दे रही है। और ये किस प्रकार के प्रोडक्ट्स बनाती है आइए हम देख लेते हैं। देखिए, e rickshaw battery, solar water pump, ये सब सोलर सिस्टम से चल रहे हैं। सोलर होम लाइटनिंग सिस्टम, ये जो सोलर से लाइट स्टोर करके फिर उसको प्रज्वलित करती है। Solar complete street light, solar panels, solar water heater और solar inverter, LED street lights, solar LED लालटेन्स लैटर्न्स और solar street light, lithium ion और लो मेंटेनेंस। हाँ, Urja Global limited is an ISO, हालांकि उन्होंने अपने कंपनी के बारे में विस्तारपूर्वक बताया है। तो चलिए आप लोग समझ गए होंगे कि मेनली ये ग्रीन energy के सेक्टर में काम करती है और इस प्रकार के जो अभी प्रोडक्ट्स के मैंने नाम लिए वो बनाती है। तो कंपनी तो बेहतरीन लग रही है और आने वाले समय में energy की काफ़ी भारी डिमांड होने वाली है हमारे देश में। तो मुझे लगता है कि ये कंपनी बेहतरीन प्रदर्शन करना चाहिए। लेकिन उसके पहले सबसे पहले डिपेंड होते हैं प्रोडक्ट्स तो अच्छे हैं, मैनेजमेंट कैसा है, उसमें क्या उनको प्रॉफिट हो रहा है कंपनी को, कितना कर्जा है, वो सब देखने के बाद ही हम इस पर डिसीज़न लेंगे। तो शुरुआत करते हैं आज का क्या भाव है। आज तो मार्केट बंद है, लेकिन कल जो 7 जून 2019 को इसकी लास्ट क्लोजिंग थी बीएसई पे दो रुपये तैंतालीस पैसे पे और 52 वीक लो बनाया था एक रुपये पचपन पैसे, हाई था चार रुपये सत्तर पैसे। इसको पेनी स्टॉक्स भी कह सकते हैं। और यहाँ पे देखिए मीटर में लोग कह रहे हैं कि 100% लोग कह रहे हैं कि बाई it by it आपको लाभ होने वाला है। तो चलिए मैं लोगों को भी सल्यूट करता हूँ। और हम यहाँ पे स्टैंड अलोन के डेटा देख रहे हैं। Urja Global के मार्केट कैपिटल है 123 करोड़ का, अर्निंग पर शेयर है 4 पैसे, पी रेशियो 60 का और इंडस्ट्री पी है 17 की। तो इंडस्ट्री पी से कई गुना ये इसकी, इस स्टॉक की पी है, मतलब प्राइस टू अर्निंग। और डिविडेंड यहाँ पे नहीं शो हो रहा है, इसका मतलब it's not a dividend paying stock. और फेस वैल्यू रह गई है एक की, डिलीवरेबल है 43.92% के आसपास, ज़बरदस्त डिलीवरी है। और प्राइस टू बुक है 0.99%। तो हम अगर बैलेंस शीट पे चलते हैं, पहले हम कर्जा देखते हैं ऐसी कंपनियों पे, तो टोटल डेट है 0.33 यानी कि 33 लाख के आसपास है, जो कि ठीक है, नॉर्मल है, इतने आ, कोई दिक्कत नहीं। और हम फाइनली इसके पहले रिजल्ट्स देखते हैं। हम यहाँ पे देख रहे हैं मार्च 18 से मार्च 19 के ईयर ऑन ईयर कंपेयर करते हैं तो नेट सेल्स जहाँ पे आ, मार्च 18 में थी 38 करोड़ के आसपास, वही मार्च 19 में हो गई 44 करोड़ के आसपास। तो यहाँ पे 14% के आसपास की अपसाइड है, लेकिन ऑपरेटिंग प्रॉफिट में यहाँ पैंतीस परसेंट की डाउन साइड है। नेट प्रॉफिट में भी कुछ नहीं बचता इनको पास, नेगेटिव में है 18.98% और मार्जिन में तो प्रश्न ही नहीं उठता, मार्जिन भी यहाँ पे 0.07% की डाउन साइड है। वहीं अगर हम आ, देखते हैं क्वार्टर में दिसंबर 18 से मार्च 19 के क्वार्टर Q4 में फाइनेंशियल ईयर 2019 में, तो नेट सेल्स में यहाँ पे 28% की अपसाइड है, लेकिन ऑपरेटिंग प्रॉफिट में 255% की नेगेटिव साइड है और नेट प्रॉफिट में भी यहाँ 42% की नेगेटिव साइड है और मार्जिन में भी यहाँ पे 0.81% की नेगेटिव डाउन साइड है। तो इस प्रकार से रहे इसके रिजल्ट्स जो कि बिल्कुल भी अच्छे नहीं हैं। और अगर हम यहाँ पे returns इनके चलते, रिटर्न भी उसी प्रकार के हमें दिखेंगे कि जहाँ 10 सालों में तो 110% के ठीक दिख रहे हैं, आपका पैसा डबल हो गया है। और 5 सालों में भी यहाँ पे 70% का रिटर्न, लेकिन 4 सालों में पैसा आपको 35% का नेगेटिव में रिटर्न है, 3 सालों में 33% के पॉजिटिव हैं और 2 सालों में तो ज़बरदस्त रिटर्न है 170% के आसपास, और एक साल में भी 39% के नेगेटिव है, ईयर टिल डेट 29% के नेगेटिव, 6 मंथ में भी नेगेटिव, 3 मंथ्स में भी नेगेटिव, 1 मंथ और 1 वीक में भी नेगेटिव, लेकिन एक दिन में यहाँ पे पॉजिटिव हल्का सा दिख रहा है। एनीवेज, तो अगर हम शेयर होल्डिंग पैटर्न में भी चलते हैं तो प्रमोटर्स के पास बत्तीस तैंतीस परसेंट के आसपास की होल्डिंग है और कोई भी शेयर गिरवी नहीं है, ये थोड़े से एक सुकून वाली बात है। और इंडिविजुअल इन्वेस्टर से ज़बरदस्त होल्डिंग है, 53.1% के आसपास है। और म्यूचुअल या फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर इसमें 0.78% यानी कि दो एफ I eyes ने यहाँ पे अपने invest होल्डिंग ली हुई है। और बाकी हम कंपनी के बारे में काफ़ी कुछ देख चुके हैं। पावर से रिलेटेड कंपनी है, प्राइवेट हाउस है और 1992 से काम कर रहे हैं। डिविडेंड ये बिल्कुल भी पे नहीं करती क्योंकि अभी इनका कुछ प्रॉफिट में आ ही नहीं रहा, तो ये डिविडेंड कहाँ से पे करेंगे।
और सुकून वाली भरी बात थी कि इसमें जो है कर्ज़ा फ़िलहाल ना के बराबर था। एक बार फिर से हम चलेंगे दूसरी साइड पे भी कर्ज़े की क्या स्थिति है। और हमने यहाँ पे भी अच्छा यहाँ पे कर्ज़ा थोड़ा सा इन्होंने कम किया, वहाँ पे तो कम दिख रहा था, लेकिन ये मार्च 18 का डाटा है, यहाँ पे मार्च 19 का कर्ज़ा अभी दिखा नहीं रहा। एनीवेज, तो हम वही मनी कंट्रोल की साइड का ही हम देख पा रहे हैं कि यहाँ पे इतना 33 लाख का ही कर्जा है। तो कर्जा चलो इतना तो समझ में आता है कि छोटा मोटा कर्जा चलता रहता है। तो ये रहे इसके डेटा। और अभी हम बात कर लें वर्तमान स्थिति जिस प्रकार से है इसके और रिटर्न जिस प्रकार से रहे हैं, तो बहुत विशेष रिटर्न नहीं मिले इसमें। एक छोटी प्राइस का स्टॉक है, छोटी माइक्रो कैप कंपनी है। तो फ़िलहाल मेरा कब क्या पॉइंट ऑफ व्यू होना चाहिए कि मैं इसमें आपको निवेश करने की सलाह दूँ? तो देखिए, लंबे समय के निवेशकों को मैं कहूँगा कि इसमें से दूर रहें। आपको हो सकता है कि जब तक इसके अच्छे रिजल्ट्स नहीं आते तब तक इसमें मैं बिल्कुल भी नहीं कह सकता। और फिर भी आप अपनी सूझबूझ के हिसाब से, अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र के माध्यम से आप इसमें जो चाहें करना तो आप सोच समझ के करिएगा। और जो शॉर्ट टर्म के इन्वेस्टर्स हैं तो वो तो खैर लगे ही हुए हैं कि वो मुझे लगता है कि आ, अपनी स्टडी उनकी होगी कि कितने में लेना चाहिए, कितने में बेचना चाहिए, तो वो शॉर्ट टर्म पीरियड में ट्रेडिंग या इनसाइड ट्रेडिंग जो भी होती होगी तो वो चलती रहती होगी। तो अभी फ़िलहाल मैं इस पर बिल्कुल भी लंबे समय के लिए मैं बिल्कुल भी अपना मत नहीं दे रहा हूँ। और मुझे लगता है कि फिर भी मुझे कई कमेंट्स ऐसे आएंगे जो भला बुरा लोग कहेंगे। फ़िलहाल मैं यहीं पे अपना वीडियो वाइंड अप करता हूँ। Thank you for watching this video.